आज हम बनाएंगे पनीर पकोडा मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर इसे छोटे तुकड़ों में कट कर लिया है 200 ग्राम बेशन आदा चमच गरम मसाला धनिया पौडर नमक लाल मिर्च पौडर सेजवान चटनी पानी जब से पहले हम बेशन का घूल बनाएंगे 200 ग्राम बेशन आदा चमच धनिया पौडर नमक लाल मिर्च पौडर आदा चमच गरम मसाला इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला है इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर बनाएंगे थोड़ा डालेंगे पानी अब हमारा बेशन का बैटर बनकर तयार है अब हम चलता है पनीर की तरफ इसे बीच में से कट लाएंगे इसे कट करेंगे अब सब पनीर को इसी तरह कट करेंगे अब हम क्या करेंगे इस पनीर के तुकड़े कुलेंगे सेजवान चटनी लगाएंगे इस पर एक पनीर लेंगे इस पर सेजवान चटनी लगाएंगे इसके उपर और एक पनीर रखेंगे इसी तरह सभी पनीर को सेजवान चटनी लगाएंगे अब देख सकते हैं कि मैंने पनीर को सेजवान चटनी लगाएंगे अब इसे बेसन के वटन में ढीप करकर तलेंगे तेल गरम हो गया हमारा इसमें एक एक पनीर के पेसेश डालकर एक एक फिस डालेंगे रहे गास कपले मिडियम पर रखा है अबसे पलट देंगे तो हमने इसको एक सबसे मिन तक तला इसको अब दुसरे सबसे से पलटकर तीर मिन तक तलेगे अबसे पलट देगे अब इसे एक की चंटा वेल कर निकालेंगे इसका एक फिस्वाव इंटर जाएगा इसको एक इतने अच्छे लग रहे हैं पनीर पकोडा बन कर तयार है अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू फर वाचिंग झाल